पुराणों में लिखे आज हम आखिरी भविष्यवाणी के बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें वैदिक धर्म का पतन बताया गया है। कलयुग में धर्म, सत्यवादिता, स्वच्छता, सहिष्णुता, दया, जीवन की अवधि, शारीरिक शक्ति और स्मृति सभी दिन ब दिन घटती जाएगी। बस लोग स्नान करके समझेंगे कि वे अंतरात्मा से भी साफ सुथरे हो गए हैं। लोग किसी भी तरह के वैदिक और धार्मिक कार्यों में रुचि नहीं लेंगे और बस एक धागा पहनकर अपने आप को ब्राह्मण होने का दावा करेंगे। अपनी तुच्छ बुद्धि को ही शाश्वत समझकर कुछ मूर्ख ईश्वर की और धर्म ग्रंथों की प्रमाणिकता मांगने का दुस्साहस भी करेंगे। कहते हैं कि गंगा नदी, केदारनाथ, बद्रीनाथ स्थित सभी प्रमुख तीर्थ लुप्त हो जाएंगे और भविष्य में भविष्य बद्री नाम का एक नया तीर्थ ही रहेगा। माना जाता है कि जिस दिन नर और नारायण पर्वत आपस में मिल जाएंगे, बद्रीनाथ का मार्ग पूरी तरह बंद हो जाएगा और भगवान बद्रीनाथ के दर्शन भी नहीं हो पाएंगे। ढोंगी संत जन धर्म की गलत व्याख्या कर समाज को दिशाहीन कर देंगे और इसका परिणाम यह होगा कि धरती पर मनुष्यों के पाप को धोने वाली गंगा स्वर्ग में वापस लौट जाएगी। ऐसे में भविष्य दीपिका ग्रंथ के अनुसार शाक शालिवाहन के 1600 वर्ष व्यतीत हो जाने पर विक्रम संवत 1738 संपूर्ण जीवों के उद्धार के लिए इस ब्रह्मांड में कल्कि का आगमन होगा। कल्कि पुराण के अनुसार कल्कि का जन्म मुरादाबाद यानी उत्तर प्रदेश के संभल जिले में होगा। कल्कि सभी बुराइयों और बुरे व्यक्तियों का नाश कर पुनः सतयुग की स्थापना करेगा। तो दोस्तों, जो कलयुग चल रहा है इसमें और भी बहुत सारी ऐसी भविष्यवाणियां हैं जो सच साबित होंगी और हो रही हैं।